नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका अपने चैनल SIKSHA CITY पे बहुत बहुत स्वागत करना चाहती हूँ। दोस्तों हम लोग आज पढ़ने वाले हैं लोकसभा और राज्यसभा का प्रमुख अंतर, ठीक है। दोस्तों मैंने आपको पहले भी बता रखा था लोकसभा और राज्यसभा से रिलेटेड मैंने पूरा का पूरा दो वीडियो अलग-अलग अपलोड किया हुआ है इस चैनल पे। उसमें मैंने लोकसभा से संबंधित प्रश्नों के बारे में बात करी हुई है और राज्यसभा से संबंधित प्रश्नों के बारे में बात करी हुई है। अब हम लोग उसमें प्रमुख अंतर के तौर पे पढ़ेंगे दोस्तों तो ज़्यादा क्लैरिफाई होगी चीज़ें, इसलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो जो है प्रेजेंट किया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों हम लोग को ये जानना होगा कि हमारी जो संसद प्रणाली है उसमें कितने सदन हैं। दोस्तों हमारी जो संसद प्रणाली है इसमें हमारे दो सदन हैं। हमारी संसद प्रणाली में संसद के दो सदन हैं, एक है हमारा लोकसभा और एक है राज्यसभा। लोकसभा को हम लोग दोस्तों आम जनता का सदन भी कहते हैं और लोकसभा को ही हम लोग जो है निचला सदन या निम्न सदन के तौर पे भी जानते हैं। इसके अलावा दोस्तों राज्यसभा जो है ये हमारा उच्च सदन के तौर पे जाना जाता है, यानी कि हम लोग इसको ऊपरी सदन कहेंगे और इसको हम लोग राज्यों का परिषद के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, ये आपको बार-बार पूछा भी गया रेलवे के एग्जामिनेशन में, किसको हम लोग निम्न सदन कहते हैं, किसको हम लोग उच्च सदन कहते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर रखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग थोड़े से उनके हिसाब से जो जो अंतर हैं उनको देखते हैं। लोकसभा में दोस्तों जो सदस्यों का चुनाव होता है ये पूछा जाता है कि कैसे होता है, ठीक है। तो लोकसभा में जो सदस्यों का चुनाव होता है वो आम जनता द्वारा वयस्क मतदान की प्रक्रिया के तहत होता है, ठीक है। तो लोकसभा के सदस्य जो चुने जाते हैं वो आम जनता चुनती है और वयस्क मतदान की प्रक्रिया के तहत चुना जाता है, ठीक है। और हमारे जो राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं वो राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। राज्यसभा के जो सदस्य चुने जाते हैं वो राज्यसभा, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों लोकसभा का के सदस्यों का जो लोकसभा का जो सदस्यों का जो कार्यकाल होता है, इनके सदस्यों का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का, ठीक है। कितने साल का होता है? पाँच साल का होता है। और राज्यसभा के सदस्य जो सदस्य होते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है कि राज्यसभा के जो वन थर्ड मेंबर्स होते हैं, यानी कि जो राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य होते हैं, वो हर दो साल बाद उनका रिटायरमेंट हो जाता है, ठीक है। राज्यसभा क्या है? एक स्थायी सदन है और जिसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो साल बाद क्या हो जाते हैं? रिटायर हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है, ज़्यादातर पूछा जाता है, सदस्यों की संख्या। तो लोकसभा और राज्यसभा का प्रमुख अंतर हमें पता होना चाहिए। लोकसभा में अधिकतम सदस्य होते हैं दोस्तों पाँच सौ बावन और हमारे राज्यसभा में जो अधिकतम सदस्य होते हैं वो कितने होते हैं? दो सौ पचास होते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों धन विधेयक के संबंध में दोनों में क्या प्रमुख अंतर है, ये भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो धन विधेयक जो होता है दोस्तों वो केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है, ठीक है। और ये जो लोकसभा होती है वो क्योंकि ये सदन जो है वो हमेशा क्या करता है, देश में शासन चलाने के लिए धन का आवंटन करता है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग राज्यसभा की बात करेंगे तो राज्यसभा में धन विधेयक के संबंध में बहुत ज़्यादा शक्तियाँ नहीं मिली होती हैं, ठीक है। राज्यसभा में धन विधेयक के संबंध में अधिक शक्तियाँ नहीं मिली होती हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो किस हिसाब का होना चाहिए, वो हमारा ये है कि केंद्रीय मंत्री परिषद से किस प्रकार से लोकसभा और राज्यसभा जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों केंद्रीय मंत्री परिषद जो है वो सामूहिक रूप रूप से लोकसभा के प्रति क्या होता है, उत्तरदायी होता है। लेकिन केंद्रीय मंत्री परिषद सामूहिक रूप से राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया दोस्तों, प्लीज़ इसको कंसीडर मत करिएगा। ये लोकसभा की जगह पे आपका राज्यसभा होगा दूसरे वाले सेक्शन में, ठीक है। तो केंद्रीय मंत्री परिषद क्या होता है, ये सामूहिक रूप से राज्यसभा के प्रति क्या होता है, उत्तरदायी नहीं होता है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों लोकसभा की जब बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो लोकसभा की बैठक की अध्यक्षता हमेशा लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। लेकिन अगर राज्यसभा की बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है, उपराष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। कौन करता है, उपराष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों लोकसभा को हम लोग निचला सदन कहते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और, और, और राज्यसभा को हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग उच्च सदन कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे बेसिक डिफरेंस है दोस्तों, और भी बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं। जैसे कि आ, क्या होता है कि अगर मान लीजिए कैबिनेट मंत्री कोई विधेयक जो है प्रस्तुत कर रहा है तो उसके द्वारा प्रस्तुत किया गया विधेयक हमेशा लोकसभा सदन में, अगर मान लीजिए कि लोकसभा सदन में पारित नहीं हो पाया रहा है तो पूरी कैबिनेट को भी इस्तीफ़ा देना पड़ जाता है। लेकिन ये चीज़ राज्यसभा में नहीं होती है, ठीक है। ये चीज़ आपकी क्या होती है, राज्यसभा में नहीं होगी। उसके अलावा जो जो है राष्ट्रपति के द्वारा सदस्य जो मनोनीत किए जाते हैं उनके अकॉर्डिंग राज्यसभा और लोकसभा में क्या अंतर है। तो दोस्तों क्या होता है कि लोकसभा के में क्या होता है, हमेशा आपको पता होगा कि भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो लोकसभा में क्या करता है, दो एंग्लो इंडियन को सदस्य के रूप में मनोनीत करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, कि भारत का जो राष्ट्रपति होता है वो लोकसभा सदन में दो एंग्लो भारतीय को मनोनीत करता है, ठीक है। लेकिन राज्यसभा की अगर हम लोग बात करेंगे तो राज्यसभा में क्या होता है, इसमें राष्ट्रपति सिर्फ 12 सदस्यों को मनोनीत करता है, ठीक है। उसमें क्या करता है राष्ट्रपति, 12 सदस्यों को मनोनीत करता है। ये दोनों बेसिक इंपॉर्टेंट है और रेलवे के एग्जाम में पूछा भी गया था, ठीक है, कि किस सदन में दो एंग्लो इंडियन जो है वो चुने जाते हैं राष्ट्रपति के द्वारा, तो बोला जाएगा कि राज्यसभा में आपके जो है लोकसभा में चुने जाते हैं। और किस सदन में राष्ट्रपति, राज्यसभा में जो है राष्ट्रपति कितने सदस्य नियुक्त कर सकता है, तो 12 सदस्य जो है राष्ट्रपति राज्यसभा में नियुक्त कर सकता है, ठीक है। इसी प्रकार से लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु चाहिए होती है, न्यूनतम आयु सीमा कितनी चाहिए होती है, तो लोकसभा सदस्य बनने के लिए दोस्तों ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना पड़ेगा। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए होती है 25 वर्ष, ठीक है। और राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए होती है 30 वर्ष, ठीक है। तो कुछ यही सारे डिफरेंसेस थे दोस्तों जिसके बेसिस पे आप बहुत अच्छा नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। आ, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये सब बेसिक डिफरेंस जानना, क्योंकि हर बार आपको यही सब क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ दिया जा रहा है। जैसे कि मैंने आपको जितने भी अंतर यहाँ पे बताए, इसमें से आप नोट कर सकते हैं कि पूछा गया था रेलवे के एग्जाम में सदस्यों की संख्या दोनों की पूछी गई थी बारी बारी से, ठीक है। धन विधेयक से भी संबंधित क्वेश्चन आया हुआ था और कार्यकाल से संबंधित क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। चुनाव से भी संबंधित क्वेश्चन आपका आया हुआ था, लोकसभा राज्यसभा दोनों का बारी बारी अलग अलग दिन अलग अलग शिफ्ट में पूछा गया था, ठीक है। और ये अध्यक्षता वाली चीज़ तो आपको पता होनी चाहिए, हो सकता है कल को ये भी पूछ दिया जाए, ठीक है। और जो मैंने आपको बताया कि राष्ट्रपति जो है वो लोकसभा में दो एंग्लो भारतीय मनोनीत करता है, ये भी पूछा गया था आपके एग्जाम में, ठीक है। तो ये राज्यसभा में क्या करता है आपका, बारह सदस्य को चुनने की अनुमति होती है जो है राष्ट्रपति को। तो ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और न्यूनतम आयु वगैरह भी पढ़ लीजिएगा दोस्तों, अगर आगे आपका एग्ज़ाम है तो बहुत अच्छे तरीके से जाएगा दोस्तों। जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं वो मैं अपलोड करती जा रही हूँ। आपको सिर्फ इतना करना है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों सर आप लोगों को करंट अफेयर का लेसन जो है, वीडियो जो है वो प्रोवाइड करवाते रहते हैं। आपको इन सभी का PDF at the rate SIKSHA CITY Telegram group पे भी मिल जाएगा, आपको टेलीग्राम ग्रुप उसके लिए ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में। कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में अभी डिस्कशन करनी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे डिस्कशन करना है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। जो कि आपका ज़्यादातर पूछा जा रहा है दोस्तों, उसको हम लोग टारगेट बनाएंगे। जैसे कि मैंने अपने चैनल पे प्रमुख नदियाँ, प्रमुख झील और आपके राष्ट्रपति से संबंधित वीडियो और प्रधानमंत्री से संबंधित वीडियो, ये सभी जो है अलग-अलग एरिया के जो टॉपिक हैं उससे संबंधित वीडियो मैंने आपके लिए अपलोड कर दिया, उसको आप अच्छे से जा कर के पढ़ लीजिए। अभी भी आपके पास टाइम है अगर आप आगे एग्ज़ाम है आपका तो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कि आपके एग्ज़ाम के लिए दोस्तों ऑल द बेस्ट. और कमेंट सेक्शन में अपनी प्रॉब्लम या अपना कोई भी ऐसा टॉपिक जो आप चाहते हैं आगे पढ़ना वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कि अगर मान लीजिए इसमें से कुछ चीज़ें का को आपको डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। और नेक्स्ट आप टॉपिक क्या पढ़ना चाहते हैं ये भी हम लोग को ज़रूर सजेस्ट कर दिया करिए, ताकि हम लोगों को हेल्प मिले कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा किस चीज़ की वीडियो जो है चैनल पे पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेसन में, तब तक कि आपके एग्ज़ाम के लिए दोस्तों all the best and thanks for watching.